हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल coin hub India में। दोस्तों जैसे कि आज आपने थंबनेल देखा होगा कि फाइव रुपीज़ का दोस्तों स्टेनलेस स्टील का coin आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये कौन सा coin है और दोस्तों कीमत इतनी ज़्यादा ज़्यादा क्यों लिखी हुई है, ठीक है दोस्तों। कीमत पे आपने देखा होगा, इसीलिए दोस्तों बोलता हूँ वीडियो अंदर आके आप देखिए, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा महंगा coin है, एक्सपेंसिव coin है और दोस्तों काफ़ी संभाल के रखने वाले ये coin है, ठीक है। इसमें दोस्तों पूरी सीरीज़ पे सारी जो भी सीरीज आई थी सारे मेरे कलेक्शन में हैं। अपने कलेक्शन के coin से दोस्तों आपको समझाऊंगा। अगर आपके पास भी है तो दोस्तों आज की वैल्यू क्या चल रही है वो इस वीडियो में हम जानेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों देखिए ये है कौन सा coin, स्टेनलेस स्टील का coin है दोस्तों, जो कि दोस्तों 2005 में आया है। मेटल इसका स्टेनलेस स्टील है और कॉपर निकल में भी आए थे। वो सारी इंफॉर्मेशन मैं आज आपको दूंगा। कॉपर निकल में 9 ग्राम में आए हैं, स्टेनलेस स्टील में दोस्तों ये 6 ग्राम में आए हैं, ठीक है। साइज इसका 23 एम एम है, थिकनेस इसकी देख लीजिए 2.2 एम एम है, शेप इसकी राउंड है, ठीक है। तो दोस्तों ये 2005 में आए थे। ये आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं दोस्तों, इस टाइम मैं जिसकी बात कर रहा हूँ वो ये है दोस्तों, ठीक है। Dandi March के coin के ऊपर दोस्तों आज पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन के साथ वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपके पास है ये coin तो आप अपने कलेक्शन में चेक करिए, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, ये है मेरे कलेक्शन के कुछ coin, FSS में है दोस्तों, ठीक है। इसमें FSS में दोस्तों दो वैरायटी आती है, आपको मालूम होना चाहिए। अगर आपके कलेक्शन में ऐसे coin हैं तो दोस्तों उसमें म्यूल वैरायटी के भी coin आते हैं, दोनों साइड म्यूल होते हैं, मतलब कॉपर निकल की डाई यूज होती है। अभी वो सब दोस्तों मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, एक एक करके आप अपनी स्क्रीन पे देखिएगा। अब दोस्तों जो इसमें एजिस आते हैं वो देखिए, एजिस दोस्तों जो नॉर्मल है वो सिक्योरिटी एजिस है, ये देख रहे हैं आप, ठीक है। इसमें अगर रेडेड आ गए दोस्तों, प्लेन आ गए एजिस, तो समझ लीजिए वो एक कीमती coin हो जाएगा। अपने कलेक्शन में आप चेक करिए। ऐसे भी इसमें दोस्तों रेडेड और प्लेन एजिस घूमते हैं, उनकी कीमत अलग होती है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों देखिए, ये सबसे ऊपर जो है वो दोस्तों एक म्यूल coin है, ठीक है। ये मैं आपको स्क्रीन पे पूरा पहले म्यूल दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें कॉपर निकल की डाई यूज हुई है, ये देखिए, ठीक है ना। लॉयन को देखिए आप, लॉयन को देखेंगे और आर को देखेंगे तो आप पहचान जाएंगे, ठीक है दोस्तों। नॉर्मली जो लॉयन होते हैं वो ये होते हैं, ये देखिए टैप वन और टैप टू, ठीक है दोस्तों। ये दोनों नीचे वाले जो लॉयन दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये दोस्तों FSS की डाई में यूज हुए हैं, ये वाले कॉमन हैं। जो इनकी वैल्यू चल रही है दोस्तों, ये चल रही है यूएनसी में। आप ये ढेर देख रहे हैं मेरे पास, सब यूएनसी में है। तो दोस्तों ये ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर अस्सी रुपये का एक पीस आपको इजीली कहीं पे भी मिल जाएगा, ठीक है। जो म्यूल होते हैं दोस्तों वो 130 से 150 रुपये के बीच में आज की डेट में यूएनसी में बिक रहे हैं, ठीक है दोस्तों। ये कवर हो गया, म्यूल भी हो गए, नॉर्मल वाले भी दोनों कवर हो गए। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसमें।
अब दोस्तों इसमें यूएनसी सेट का एक coin आता है। सबसे पहले दोस्तों मैं इसमें जब बना रहा हूँ तो दोस्तों पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा आपको, आप अच्छे से समझिए, ठीक है। ये देखिए, ये यूएनसी का दोस्तों एक डांडी coin है। मिंट मार्क देखिए, मिंट मार्क से आपको पहचान होनी चाहिए। यूएनसी सेट का देखिए परफेक्ट डायमंड मिंट है, पूरा डायमंड कट में है। ये दोस्तों यूएनसी सेट का coin है copper nickel में, ठीक है। एक इसमें हंड्रेड रुपीज़ का भी आता है। आज बस हम डांडी के फाइव रुपीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, स्टेनलेस स्टील copper nickel दोनों में, ठीक है दोस्तों। अब इसकी जो यूएनसी सेट में दोस्तों ये वैल्यू चल रही है इसकी, वो दोस्तों आपको इजीली मिलेगा ये इस टाइम नौ हज़ार रुपये के अंदर अंदर, ठीक है। साढ़े आठ से नौ हज़ार रुपये के बीच में ये यूएनसी का मिलेगा। इसको दोस्तों काट के भी दे सकते हैं कई लोग, ठीक है ना। तो ये यूएनसी सेट का coin है, मैंने आपको डायमंड मिंट दिखाई है, उसका ध्यान रखना। आप देखिए दोस्तों ये तीन है, ये तीन भी दोस्तों डांडी के coin है। ये तीनों डायमंड डांडी के coin है। एक एक करके दोस्तों इस पर बात करते हैं, एक एक करके दोस्तों बात कर रहे हैं और वैल्यू भी बताऊंगा, ठीक है ना। तो सबसे बड़ी बात दोस्तों मेरे कलेक्शन के coin है, मैं आपको अच्छे से ईजीली इसलिए दिखा के समझा पा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एकदम B U N C condition का coin है। ये दोस्तों डांडी का coin है। ये देखिए प्रूफ सेट का coin है, नीचे आपको एम अल्फाबेट दिख रहा होगा। ये दोस्तों प्रूफ सेट से निकला हुआ coin है। वैल्यू दोस्तों इसकी इस टाइम चल रही है, ये देखिए copper nickel में है और देखिए रेडेड एजिस में है, ठीक है। सिक्योरिटी नहीं है, पूरा फुल रेडेड में है ये। ये दोस्तों कीमती coin होते हैं, इसमें सिक्योरिटी एजिस भी आते हैं, उसकी अलग वैल्यू हो जाती है। तो ऐसे चीज़ आप संभाल के रखिए, फ्यूचर में दोस्तों बहुत कीमती coin हो जाएंगे, ये ढूंढने से आसानी से नहीं मिलेंगे, ठीक है। अगर आपके कलेक्शन में है तो दोस्तों संभाल के रखिए, बेचिएगा नहीं। अब दोस्तों कीमत जो चल रही है इसकी ग्यारह हज़ार रुपये तक चल रही है, ठीक है, प्रूफ सेट वाले की। बिल्कुल बी यू एन सी में देख लीजिए आप एकदम। अब दोस्तों इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दो बच गए। अब दोनों दोस्तों ये बहुत महंगे coin है, जो आपने थंबनेल पे वैल्यू देखी है वो इन्हीं दोनों की है। ये दोनों भी दोस्तों डांडी के coin है। ये अभी तक दोस्तों यूट्यूब पे पहली बार ही है जो अपने कलेक्शन में से ऐसा एक्सट्रीमली रेयर दोस्तों coin दिखाने वाला हूँ मैं, ठीक है। आज तक आपने किसी के कलेक्शन में ये coin यूट्यूब पे तो नहीं देखा होगा। अब ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले देखिए डांडी का, ये B U N C condition का coin है। आपको पता है मैंने कितने में लिया था, देखिए वो डायमंड अलग था, ये डायमंड अलग है। देखिए वो परफेक्ट डायमंड था, ये पूरा डायमंड नहीं है, ये सर्कुलेशन वाला coin है, ठीक है दोस्तों। ये डांडी का सर्कुलेशन coin है। ये देखिए इसके एजेस देखिए, सिक्योरिटी एजिस है। ठीक है दोस्तों, बी यू एन सी में है, मैंने सैंतीस हज़ार का लिया था दोस्तों। आज भी वैल्यू यही चल रही है लगभग चालीस हज़ार रुपये के अंदर अंदर, ठीक है, पैंतीस से चालीस के बीच में ही वैल्यू घूम रही है अगर बी यू एन सी का coin है तो। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों मैं सबसे महंगा coin दिखाने वाला हूँ, जो कि दोस्तों काफ़ी सारे बड़े बड़े ऑक्शन हाउस में नीलाम हो चुका है। ठीक है, पहले आप इसके नीलामी देखिए, एक एक करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। आज भी ये नीलामी पे लगा हुआ है इंटरनेशनल ऑक्शन हाउस में, जो कि दोस्तों इसकी वैल्यू वो नीलामी शुरू होगी अट्ठावन हज़ार रुपये से बोली शुरू है। ठीक है, अब देखिए ये है कौन सा coin डांडी का। पहले दोस्तों ये क्लासिक न्यूमिस्मेटिक गैलरी की तरफ से था, इसमें दोस्तों ये सेल हुआ था, ये 2011 का ऑक्शन था दोस्तों। और दो देखिए ये अट्ठारह हज़ार रुपये में दोस्तों सेल हुआ है। ठीक है, ये डांडी का दोस्तों ई एक्स पी coin है, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल coin है। बैक साइड में आप देख लीजिए, पहले इसको आप अच्छे से देखिए। ठीक है, अट्ठारह हज़ार रुपये में सेल हुआ है। अब दोस्तों ये मैं दूसरा आपको दिखाता हूँ ये कौन से ऑक्शन हाउस में सेल हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे बड़े बड़े ऑक्शन हाउस में दोस्तों ये नीलाम हो चुका है। ठीक है ना, ये बॉम्बे ऑक्शन हाउस का भी देख रहे हैं आप। ठीक है दोस्तों, ये पंद्रह हज़ार में यहाँ पे सेल हुआ था। ये भी दोस्तों 2012 का ही ऑक्शन हाउस है। ठीक है, इस टाइम दोस्तों जो नीलामी इस टाइम देखिए इंटरनेशनल पे चल रही है न्यूमिस बिट पे, तो दोस्तों ये नीलामी पे लगा हुआ है। देखिए सात सौ डॉलर से स्टार्टिंग है इसकी। ठीक है, पहले बेट सात सौ डॉलर की लगेगी, तो दोस्तों लगभग अट्ठावन हज़ार रुपये से शुरुआत होगी। ठीक है दोस्तों, आज ये दोस्तों एक ऐप पे भी मैंने इसको देखा था, तो दोस्तों ये पैंतालीस हज़ार रुपये का सेल हो रहा है। ये सब चीज़ें मैं आपको इसीलिए दिखा रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए ये कितना ज़्यादा एक्सपेंसिव महंगा coin और रेयर कैटेगरी का coin है। ठीक है दोस्तों, एक पे ये सेल भी हो चुका है, देखिए अनेबल है, यहाँ पे है नहीं ये। इस टाइम ये पैंतालीस हज़ार का किसी ने उठा भी लिया है इसको, ठीक है, अपने कलेक्शन के लिए। अब दोस्तों उनमें से ही एक ये है मेरे कलेक्शन का, आप इस टाइम देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये देखिए दोस्तों। ठीक है, तो ई एक्स पी आपको अलग से ही दिख रहा होगा बीच में लिखा हुआ। ये दोस्तों एक्सपेरिमेंटल coin होते हैं। ठीक है, पहले ये डाई बनाई जाती है कि कैसे coin प्रकाश में लाए जाएं, तब एक coin सिलेक्ट होता है। उनमें से ही दोस्तों ये वाले coin है जो सर्कुलेशन में आए फिर। ठीक है ना, पहले ये नमूने ही बनते हैं, नमूने coin बोलते हैं इसको। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों रेयर कैटेगरी के coin होते हैं, तो आप भी अपने कलेक्शन में ऐसे coin ज़रूर रखें दोस्तों। कहीं से भी मिलता है तो आप अपने कलेक्शन में रख लीजिए। दोस्तों मेरे पास ऐसा एक coin और है जो मैंने लॉकर में रखा है। ये दोस्तों आपको किसी को भी चाहिए हो तो ये सेलिंग पे है दोस्तों, रीजनेबल प्राइस पे दे दूंगा क्योंकि मेरी पुरानी बाइंग होती है। तो आपको चाहिए अपने पर्सनल कलेक्शन के लिए, ये एक ही पीस है दोस्तों। ठीक है, अगर आपको चाहिए तो आप मेरे से व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, प्राइस पूछ लेना, आपको प्रूफ का चाहिए, यूएनसी का चाहिए या ये एक्सपेरिमेंटल चाहिए। ठीक है, ई एक्स पी लिख के भी आप मेरे से प्राइस पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये सेल के लिए है, मेरे पास एक और है वो लॉकर में रखा है।
ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर जरूर करना। मैंने आपको सबकी वैल्यू भी बताई है इस वीडियो में, ठीक है। और दोस्तों मैं न्यू न्यू रिसर्च कर रहा हूँ आपके लिए, न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन के लिए। थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है, एक दो दिन का वीडियो थोड़ी सी लेट हो सकती है, ठीक है ना। वैसे मैं पूरी कोशिश करूंगा कि टाइम से आए। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.